आप सब लोगों को मेरा नमश्कार आज का दिन भारत के टिहास में एक तरह से भारतिय जन्तंत्र के लिए काला दिन साबित हुआ आज संसद के अंदर दिल्ली के लोगों को गुलाम बनाने वाला बिल पास कर दिया गया यह बिल दिल्ली के लोगों को बेबस बना देता है असहाई बनाता है लाचार बनाता है गुलाम बनाता है जब हम आजाद नहीं हुए थे 1935 में अंग्रेजों ने एक कानून बनाया था उस कानून का नाम था Government of India Act उस कानून में अंग्रेजों ने ये लिखा था कि भारत में चुनाव तो होंगे लेकिन जो सरकार चुनी जाएगी उसको कोई काम करने की पावर नहीं होगी काम करने की शक्तियां नहीं होगी जब हमारा देश आजाद हुआ तो हमने समविधान बनाया और समविधान में हमने लिखा कि चुनाव होंगे लोग अपनी सरकार चुनेंगे और जो सरकार चुनेंगे उस सरकार को लोगों के लिए काम करने की सारी शक्तियां होंगी आज आजादी के 75 साल के बाद प्रधानमंत्री मोधी जी ने दिल्ली के लोगों की आजादी छीन ली उन्होंने 1935 वाला अंग्रेजों का कानून बनाया है कि दिल्ली के लोग चुनाव तो होंगे दिल्ली में दिल्ली के लोग अपनी सरकार तो चुनेंगे लेकिन उस सरकार को काम करने की कोई भी शक्ती नहीं होगी ये कानून आज हमारे देश की संसद ने पास किया है दिल्ली के लोगों की वोट की अब कोई कीमत नहीं बची है अब सरकार बनाई हो सरकार की कोई शक्ती नहीं है सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया था 11 मई को सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था सुप्रिंग कोट ने क्या कहा सुप्रिंग कोट ने कहा भारत एक जनतंत्रे इस जनतंत्र में हम अपनी सरकार चुनते हैं जनता अपनी सरकार चुनती है और उस सरकार को जनता के लिए काम करने की पूरी ताकत होने चाहिए सुप्रिंग कोट ने का प्रधान मंत्री जी ने एक ही हफ़ते के सुप्रिंग कोट के जैसी आदेश आया एक हफ़ते के बाद उसको सुप्रिंग कोट के आदेश को पलट दिया और उसके खिलाफ एक अध्यादेश लेके आए और आज हमारे देश की संसद ने उस अध्यादेश को इस देश का कानू कानून बना दिया कि अब दिल्ली के लोगों की चुनी हुई सरकार को काम करने की कोई ताकत नहीं होगी अब इस कानून में लिखा है कि दिल्ली के लोग जो मर जी सरकार बनाएं लेकिन उस सरकार को चलाएंगे एल जी साब और मोदी जी सीदे सीदे वही लोग चलाएंगे इस सरकार को तो इससे साफ जाहिर है कि प्रधान मंत्री मोदी जी कह रहे है कि मैं सुप्रीम कोट को भी नहीं मानता जिस देश के प्रधान मंत्री उस देश की सरवच अदालत को नहीं मानते उस देश का क्या भव तो इतना हैंकार हो गया इन लोगों को कि इन लोगों ने देखा कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी को हराना बहुत मुश्किल है कि पिछले चार चुनाव सीधे सीधे 2013 में, 2015 में, 2020 में और उसके अद एमसीडी का चुनाव सीधे सीधे चार चुनाव बीजेपी आम आदमी पार्टी से दिल्ली में हार गई दिल्ली के अंदर 25 साल से जादा हो गई है बीजेपी की सरकार नहीं बनी है पच्चिस साल से इनको वनवास दिल्ली के लोगों ने दिया हुआ है तो इनको लगा कि आम आदमी पार्टी को हराना मुश्किल है तो इन्होंने चोर दर्वाजे से पीछे से चोर दर्वाजे से इन्होंने दिल्ली की सत्ता को हथ्याने की कोशिश की है दिल्ली के लोगों ने एक बार आम आदमी पार्टी को सतर में से सड़सट सीट दी और तीन सीट बीजेपी को दी दूसरी बार सतर में से बासट सीट दी और आठ सीट बीजेपी को दी तो एक तरह से दिल्ली की जनता ने चिला चिला के बीजेपी को कहा है कि दिल्ली के अंदर धकल अंदाजी मत करना परधान मंत्री जी को साफ साफ शब्दों में दिल्ली के लोगों ने कहा सातों सीट उनको नैशनल चुनाओं में सातों सीट दी और दिल्ली के चुनाओं में तीन सीट दी तो मोधी जी को साफ साफ दिल्ली की जनता ने कहा कि दिल्ली के काम में दखल अंदाजी मत करना आप देश संबालो लेकिन मोदी जी कहते है मैं जनता की बात नहीं मानता इतना एंकार हो गया ना जनता को सुन की बात मानते ना सुप्रीम कोट की बात मानते और आपको पता इस कानून में क्या लिखा है जो कानून आज पास किया है इस कानून में लिखा है कि दिल्ली के ऊपर से नीचे A कैटे को कि बारे में सारी पॉलिसी केंद्र सरकार बनाएगी उनकी ट्रांसफर पॉलिसी कौन का धिकारी कौन चप्रासी क्या काम करेगा ये प्रधान मंत्री बैठके दिल्ली के दिल्ली सरकार का कौन सा चप्रासी क्या काम करेगा कौन सा चप्रासी फाइल उठाएगा कौन सा चप बिलाएगा। कौन सा चप्रासी जाना। ये काम रहाएगा प्रधान मंद्री जी को। इसके लिए प्रधान मंद्री बनाया था देश का कि आप दिली के चप्रासी की ट्रांसफर पॉलिसी बनाओगे बैठे प्रधान मामंतरी बनके आप के अंदर चलाओ ना आप दिल्ली के अंदर क्यों दखल अंदाजी क Cr रहे हो आपको क्या लगता है ऐसा क्यूं कर रहे हैं वो वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पिछले साथ आठ साल में बिना किसी पावर के भी हम लोगों ने जो काम किये हैं हमने इतने शांदार स्कूल बनाए इतने शांदार अस् remnants बनाए 14 गंटे बिजली कर दी बिजली फ्री कर दी पानी घर-घर पहुंचा रही हैं सडके बनाई इतने सारे काम काम हम लोगों ने कर दिये इनसे वो काम नहीं हो रहें 30-30 साल से गुजरात के अंदर इनकी सरकार बेड़ा गर्क है गुजरात का हर्याना के अंदर इनकी सरकार बनी हर्याना में बेड़ा गर्क है इनका मनीपूर के अंदर बीजेपी की सरकार मनीपूर को जला दिया इन को किसी भी तरह से केजरीवाल को काम करने से रोको बस यह इनका मकसद है मैं सुन रहा था अमिद शाजी को वहां पर संसद में भाशन दे रहे थे कहते हैं जगड़ते बहुत हैं यह लोग जगड़ते बहुत हैं यह लोग मैं स्कूल बनाता हूं यह मेरे को स्कूल नहीं बना पिर मैं जब इनसे कहता हूं मिरे को स्कूल बना देने मैं जगता हैं कि आख propor देरा बहुत हैं कि कि फिर कहते हैं के जगड़ता हूं пропåcific देरा यह जो भी मैं जो भी करता हूं छाए जगड़ता हूं चैय। जो भी करता हूं दिल्ली के लोगों को को पसंद हूं।। इसलिए तीन बार, चार-चार बार द्रिल्ली के लोगों ने मेरको जो भी कर रहा हूँ ठीक ही कर रहा हूँगा, तब घाडर चार बार लोगों ने हमें वोट दिया और होई मिनिस्टर रमिज्शा जी क्या कहते हैं, मैंने सुना कि सेवा करने की जनता के उपर अत्याचार करने के लिए पावर नहीं दी आपको इतना घमंड मत कीजिया मित्शाजी आपको पावर दी गई है ताकि आप विकास करें देश का आपको पावर दी गई है ताकि आप देश के लोगों को शक्तिशाली बनाएं आपको पावर इसल जी पिछले चुनाम हो आप घर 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 जाके दिली के अंदर पर्चे बाट रहे थे एक घर में जाके आप पर्चे बाट रहे थे दिली के लोगों ने आपको नकार दिया अब आप दिली के लोगों को तमाचा मारने आ गए केजरिवाल से नफरत करते करते इस नफरत में इतन प्रधानमंत्री जी आप खुद आये थे दिल्ली आपका भाशन उठाके देखिए आपने दिल्ली के जनता को प्रॉमिस किया था कि मेरे को प्रधानमंत्री बना दो मैं दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाऊंगा उसके पहले हर चुनाव के पहले भारतिय जनता पार्टी ने आंदोलन किये हैं दिल्ली के अंदर दिल्ली को पून रज्य बनाने के लिए और आज आप लोगों ने दिल्ली के लोगों की पीठ में छुरा घूंप दिया अपनी वादे से मुकर गए अगर आप ऐसे करोगे फिर प्रधानमंत्री पर कौन यकीन करेगा आपने खुद बोला फिर भी बिना शक्तियों के हमने काम किया और दिल्ली की जनता ने मेरे को 2020 में 62 सीट दे के दिल्ली की जनता ने आम आदमी पार्टी की सरकार बनाई क्यूं क्यूंकि मैं दिल्ली का बेटा हूं और आप दिल्ली के नेता बनना चाहते हो दिल्ली के लोगों को अपना बेटा पसंद है और दिल्ली के लोगों को आप जैसे नेता नहीं चाहिए हम दिल्ली वाले दिल्ली से बहुत प्यार करते हैं और हम जानते हैं कि बीजेपी दिल्ली के लोगों से नफरत करती है इस बार दिल्ली के लोग बीजेपी को एक भी सीट नहीं देंगे लोग सबा में एक भ सब पार्टियों को मैं तहे दिल से दिली के दो करोड़ लोगों की तरफ से शुक्रियादा करता हूं धन्यवाद बोलता हूं